नमस्कार, न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। ये रही आज की सुर्खियाँ। त्रिपुरा हिंसा मामले में UAPA लगाए जाने के खिलाफ याचिका पर SC करेगा सुनवाई। उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर में प्रदर्शनकारी आशा कार्यकर्ताओं को पुलिस ने पीटा। और कासगंज के अल्ताफ़ के परिवार ने पुलिस पर लगाया हत्या का इल्ज़ाम। वहीं जहरीली हवा में सांस ले रहे पीएम के संसदीय क्षेत्र Banaras के लोग। और कोरोना में देश में 24 घंटे में तेरह हज़ार से ज़्यादा नए मामले। अब खबरें विस्तार से। त्रिपुरा हिंसा के मामले में 102 लोगों पर लगे UAPA में वकील, पत्रकार, सामाजिक कार्यकर्ता शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वे इस मामले में दायर याचिकाओं पर सुनवाई करेगा। पत्रकार श्याम मीरा सिंह और अन्य की तरफ से पेश हुए वकील प्रशांत भूषण ने कोर्ट को बताया कि शाम को ट्विटर पर महज तीन शब्द त्रिपुरा इज़ बर्निंग लिखने के लिए उन पर UAPA लगाने का नोटिस दिया गया है। कोर्ट इस मामले पर सुनवाई की तारीख जल्द देगा। बता दें कि त्रिपुरा पुलिस ने हाल ही में दो वकीलों के खिलाफ UAPA लागू करने का नोटिस दिया है। ये वकील हाल ही में हुई सांप्रदायिक हिंसा के बारे में एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट प्रकाशित करने वाली टीम का हिस्सा थे। त्रिपुरा में हुई सांप्रदायिक हिस्से में बड़े स्तर पर मुस्लिम विरोधी हिंसा की खबरें सामने आई हैं।
हिंदुस्तान में मुल्लागिरी नहीं चलेगा। ये मोहम्मद तेरे बाप का नाम, मोहम्मद तेरे बाप का नाम, हरे कृष्ण हरे।
और अब चलते हैं उत्तर प्रदेश। शाहजहांपुर में पुलिस ने मंगलवार को विरोध कर रही आशा कार्यकर्ताओं पर बेरहमी से हम, हमला किया और उन्हें हिरासत में ले लिया। मानदेय में बढ़ोतरी और महामारी ड्यूटी के दौरान जोखिम भत्ता और बीमा कवर के साथ साथ नियुक्तियों के नियमितीकरण जैसी लंबे समय से चली आ रही अपनी मांगों को लेकर ये आशा हेल्थ वर्कर्स यूनियन के बैनर तले जिले भर से सैकड़ों की संख्या में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की रैली के स्थल के नज़दीक धरना प्रदर्शन करने पहुँची थी। सोशल मीडिया पर वायरल हुई घटना के कई वीडियो में देखा जा सकता है कि महिला कांस्टेबल किस तरह से आशा कार्यकर्ताओं की पिटाई कर रही हैं।
क्यों? क्यों? ऐसा थोड़ी है यार, हम लोगों को
पर पुलिस का दावा है कि यह मामूली हाथापाई थी और किसी को चोट नहीं आई है और ना ही किसी को हिरासत में लिया गया है। और अब चलते हैं कासगंज, जहां 21 साल के अल्ताफ़ की पुलिस हिरासत में हुई मौत का मामला गर्मा रहा है। इस मामले में पांच पुलिस वालों को निलंबित किया जा चुका है। युवक के मां, पिता, मौसी का आरोप है कि अल्ताफ़ की हत्या की गई है और ये हत्या लड़की पक्ष और पुलिस ने मिलकर की है। न्यूज़ क्लिक से बात करते हुए अल्ताफ़ की मां और मौसी ने बताया कि उसके सर पर गड्ढा था और चोट के निशान भी थे। वहीं अल्ताफ़ के पिता ने बताया कि एक दिन पहले ही लड़की के भाई ने अल्ताफ़ को जान से मारने की धमकी दी थी। सपा नेता अखिलेश यादव ने पीड़ित परिवार को पाँच लाख रुपए की मदद का ऐलान किया है, मगर सत्ताधारी बीजेपी या पुलिस प्रशासन ने इस घटना पर ना खेद जताया है और ना ही पुलिस कार्य कार्रवाई की जांच करने की कोई बात कही है। विपक्षी दल कांग्रेस ने आज के नेता सलमान खुर्शीद के नेतृत्व में 10 नेताओं को कासगंज भेजा गया है। वहीं समाजवादी पार्टी के नेता शुक्रवार को कासगंज जाएंगे। अब चलते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के संसदीय क्षेत्र Banaras की ओर। तीन मिलियन से अधिक आबादी वाले शहर Banaras के लोग जहरीली हवा में सांस ले रहे हैं। हवा में इस कदर जहर घुल गया है कि यहाँ सांस लेने का मतलब है तीन से अधिक सिगरेट पीना। दिवाली के बाद से ही पीएम नरेंद्र Modi के संसदीय क्षेत्र की एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 से नीचे नहीं उतर रही है। उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण विभाग ने कहा है कि जो लोग दिल या फेफड़ों की बीमारी या फिर अस्थमा से पीड़ित हैं, उन्हें वायु प्रदर्शन प्रदूषण के जोखिम को कम करने के लिए एयर प्यूरिफायर और अनिवार्य रूप से फेस मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। विजय विनीत की ये स्पेशल रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। अब चलते हैं कोरोना के आंकड़ों पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 11 नवंबर को जारी आंकड़ों में देश में 24 घंटों में कोरोना के करीब 13,000 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 340 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 13,800 से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 1,127 मामले कम हुए हैं। देश में संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चालीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख बासठ हज़ार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ अड़तीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक लाख अड़तीस हज़ार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 110 करोड़ 23 लाख डोजें दी जा चुकी हैं, जिनमें से पचपन हज़ार से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में ही दी गई है। आज की खबरें इतने ही। विस्तार से खबरों के लिए हमारी वेबसाइट न्यूज़ क्लिक में लॉग इन कीजिए और हमें ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए।